बिहार में थम गया बारिश का सिलसिला अब गर्म रहेगा मौसम मौसम विज्ञानी ने किसानों को दे दी ये सला बिहार के मौसम में काफी तीजी से बदलाव हो रहा है विभाग ने अभी मौसम शुश्क रहने की संभावना चताई है आज गर्मी रहने की उम्मीद है आज मुजफरपुर में अधिक्तम तापमान 32-34 डिग्री सेलसियस के बीचे रह सकता है जबकि नियूंतन तापमान 25-27 डिग्री सेलसियस के आसपास रहेगा मौसम विभाग के अनुसार वर्षा की संभावनान नहीं है बिहार में मौसम काफी तीजी से बदल रहा है अगले 24 घंटे तक राजधानी समेत अधिकान जिलो का मौसम शुष्क बने रहने की उम्मीद है उतर बिहार में सुबह से आसमान में बादल छा रहे हैं दिन में तेज धूप निकली इस दोरान गर्मी वो उमसने लोगों की परिशानी बढ़ा दी है विभाग ने अभी मौसम शुष्क रहने का पूर्वा नुमान प्रकट किया है जलवायो परिवर्तन पर उच अध्यन केंद्र डॉक्टर राजेंद्र प्रशाद केंद्री उक्रिशी विश्व विद्याले पूसा के अनुसार सुमवार को अधिकतम तापमान 34 डिगरी सेल्सियस दर्च किया गया जो सामान 1.6 डिगरी सेल्सियस जादा है नियूंतम तापमान 25.6 डिगरी सेल्सियस पर जाकर थमा यह सामान इसी 1.6 डिगरी सेल्सियस जादा है वर्य मौसम विज्यानी डॉक्टर ए सतार ने बताया कि अगली दो दिनों तक आसमान में बादल चाय रहेंगे वर्षा की संभावना नहीं है मौसम शुष्क रहेगा इस अवधी में अधिक्तम तापमान 32-34 डिगरी सेल्सियस के बीच रह सकता है जबकि न्यूंतन तापमान 25-27 डिगरी सेल्सियस के आसपास रहेगा मौसम विग्यानी डॉक्टर गुलाब सिंग ने किसानों को सुझाव दिया कि फूल गोवी की अगहनी किस्म की रुपाई करे आगात फूल गोवी में पत्ति खाने वाले कीट डायमन बैंक मांथ की निगरानी करे बैगन की तयार पौधे की रुपाई करे रोपनी से पहले एक ग्राम फ्यूरा डान तीन जी दानेदार दवा प्रती पौधे की दर से जड़ के आसपास मिट्टी में मिला कर रोपनी करे और 20 से 25 दिनों वाली फसल में निकौनी करे इसी के साथ साथ आपको बता दे कि 15 अक्टूबर की बाद से मौसम में बड़ा बदलाब दिखेग आपको एक बार फिर से मौसम का बदलता हुआ मिजाज़ देखनी को मिलेगा ब्योरो रिपोर्ट तेश्वा न्यूज